साल भी 2024 और मैच नंबर भी 24 है। ये खेला जाएगा Sawai Mansingh Stadium में। एक तरफ Rajasthan Royals होगी जो लगातार आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिखाया है, चार के चार मुकाबले जीते हैं, लेकिन दूसरी तरफ Gujarat Titans जो थोड़ा स्ट्रगल करती नजर आई है टॉप फोर में जाने के लिए, लगातार दो हार हुई अंकिता, कहीं हैट्रिक ना हो जाए हार की। shubman gill नए वाले कैप्टन है, क्या लगता है इस बार क्या shubman gill Rajasthan Royals को मात दे पाएंगे?
देखिए अभी तक तो फिलहाल राजस्थान की टीम जो है वो अच्छी फॉर्म में नजर आ रही है मोनू, और लगातार तीन मैच जीत कर आ रही है। कॉन्फिडेंस लेवल बड़ा ही हाई है, पॉइंट्स टेबल पर भी सबसे ऊपर मौजूद है वो। लेकिन Gujarat Titans की टीम जो है ना वो थोड़ी सी डिसबैलेंस नजर आ रही है। कप्तानी पर भी अब सवाल उठ रहे हैं shubman gill के। हमने देखा है कि पिछला मैच जो हार कर आ रही है उसके बाद से ही यहाँ पर मिडिल ऑर्डर काफी उनका कमजोर नजर आया। डेविड मिलर जो कि जिनकी जगह पर केन विलियमसन आए थे उनका बल्ला नहीं चला मोनू, और उसके बाद से ये सवाल उठने लगे कि जो भी फॉरेनर्स प्लेयर्स हैं वो शायद कुछ अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं आईपीएल में, चाहे वो ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों की बात की जाए या फिर न्यूजीलैंड बल्लेबाजों की बात की जाए। केन विलियमसन एक पावर हिटर के तौर पर जाने जाते हैं और उनकी वापसी हुई थी तो लग रहा था कि शायद एक अच्छा खासा मुकाबला देखने को मिलेगा। गुजरात की टीम जो है वो अच्छा प्रदर्शन करते हुए आई है। दो मैच लगातार हारने के बाद कप्तानी पर सवाल उठते हैं, उसके बाद आपके सिनारियों पर भी जो भी पॉइंट्स टेबल होते हैं उस पर भी असर पड़ता है कि नेट रन रेट किस तरीके से आपका जाएगा। लगातार मैच आप हार, हार कर आ रहे हैं तो आपकी टीम जोड़ी थोड़ी सी डिसबैलेंस नजर आती है। तो कहीं ना कहीं गुजरात की टीम जो है वो ये चाहेगी कम करना। हमने देखा है कि चेन्नई की टीम जो है लगातार दो मैच हारने के बाद मैच जीत कर आ रही है, तो उम्मीद है कि शायद गुजरात की टीम जो है वो कम बैक करेगी।
हम्म बिल्कुल उम्मीद है भाई, उम्मीद पे दुनिया कायम है कि ये टीम कमबैक करेगी। और पांच मुकाबले खेले हैं जिसमें सिर्फ दो में जीत मिली है, तीन में हार मिली है। Gujarat Titans को कुछ अच्छा करना पड़ेगा अगर टॉप फोर में जाना है तो। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे दोनों टीमों की ताकत और कमजोरी क्या क्या हो सकती है और दोनों टीमों की playing 11 क्या हो सकती है। और अगर आप फैंटेसी के दीवाने हैं तो कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बताएं वो भी हम बताएंगे कि यार ये सबसे अच्छा पिक हो सकता है कैप्टन वाइस कैप्टन। लेकिन पहले नजर डालते हैं भाई Rajasthan Royals, रॉयल्स की जैसी खेली ये टीम, लगातार चार के चार मैच जीतने जीते हैं, तो इनका playing 11 क्या हो सकता है पॉसिबल है। देखिए यशस्वी जायसवाल हैं, जोश बटलर हैं, sanju samson है, riyan parag हैं, ध्रुव जुरेल है, शिमरन हेटमायर हैं और Ravichandran Ashwin, trent Boult, Avesh Khan, Nandre Burger और यूजी chahal. ये पॉसिबल playing 11 हो सकती है अंकिता, RR की जब बात करते हैं तो।
बिल्कुल RR के संभावित playing 11 हमने देखी। इसके अलावा नजर डालेंगे कि क्या है गुजरात के संभावित playing 11 मोनू, क्योंकि ये टीम जो है वो थोड़ी सी पीछे चल रही है। यहाँ पर shubman gill कैप्टन के तौर पर नजर आएंगे, Wriddhiman Saha, Sai Sudharsan, Abhinav Manohar, Rahul Tewatia, Rashid Khan, Noor Ahmad, Umesh Yadav, Spencer Johnson slash David Miller भी हो सकते हैं, दर्शन नालकंडे, मोहित शर्मा। अब यहाँ पर निगाहें टिकी हुई हैं यहाँ पर साई सुदर्शन की तरफ, क्योंकि बल्लेबाजी में कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करते नजर नहीं आ रहे। इसके अलावा राहुल तेवतिया का वो फॉर्म नजर नहीं आ रहा जो कि हमने पिछले कई सीजन्स में देखे थे, चाहे वो राजस्थान के लिए खेले हों या फिर गुजरात के लिए भी उन्होंने जब मैच खेला था तो वहां पर अच्छी साझेदारी, अच्छी पार्टनरशिप रही थी। तो यहां पर वो प्रदर्शन देखने को नहीं मिल रहा है मोनू। और अब लग रहा है कि शायद गुजरात की टीम में मोहम्मद शमी की कमी खल रही है। हार्दिक पांड्या जब से मुंबई की तरफ आए हैं उसके बाद से थोड़ी सी टीम जो है वो डिसबैलेंस नजर आ रही है।
हम्म।
नंबर चार पर बल्लेबाजी कौन करेगा, नंबर चार हम बात करते हैं कि मिडिल ऑर्डर कौन आगे तक लेके जाएगा, ये भी एक बड़ा कंसर्न है गुजरात के साथ। तो कहीं ना कहीं लग रहा है कि साई सुदर्शन का अच्छा प्रदर्शन नहीं है, रिद्धिमान शाह एक मैच में चलते हैं, एक मैच में नहीं चलते हैं। shubman gill पिछला मैच उठाकर देखिए वहां पर अच्छी बल्लेबाजी हुई थी, लेकिन जो गुजारिश होती है कि गिल बरसाएंगे रन, वो वहां पर वो नजर नहीं आ रहा है।
हम्म।
तो थोड़ी सी गेंदबाजी में भी नाखुश किया है यहाँ पर गुजरात की टीम ने।
बिल्कुल सही आपने पॉइंट्स उठाए अंकिता, क्योंकि Gujarat Titans का जो मिडिल ऑर्डर है वो कोलैप्स होता हुआ हमें दिखाई दिया और डेविड मिलर का ना होना इस टीम के लिए सबसे बड़ा सेटबैक है। इंजरी हुई थी जिसकी वजह से वो नहीं खेल पाए, लेकिन विलियमसन आए जरूर टीम में, लेकिन वो बड़ी पारी नहीं खेल पाए। विलियमसन बड़े सॉफ्ट डिसमिसल आउट हुए थे, आपको याद होगा कि रवि बिश्नोई ने आउटस्टैंडिंग कैच पकड़ा था पिछले मुकाबले में और वहीं से फिर पूरी टीम एक के बाद एक विकेट आउट होते चले गए।
बिल्कुल।
एक गिल ने अच्छी पारी खेली, लेकिन इसके अलावा कोई बैट्समैन ज्यादा देर तक टिक नहीं सका। लेकिन अब जो मैदान है Sawai Mansingh Stadium का अंकिता, वहां हम देखते हैं कि भाई हाई स्कोरिंग गेम भी मिल बनने को मिल जाते हैं हमें, लेकिन मोस्टली टीम स्ट्रगल थोड़ा करती है क्योंकि स्पिन के अगेंस्ट हम जब देखते हैं तो बड़ी बाउंड्री होंगी as compare to other stadium के। लेकिन यहाँ पर Rajasthan Royals जिस तरीके से खेला है इस टूर्नामेंट में, Rajasthan Royals की सबसे बड़ी ताकत की हम बात करें तो उनकी बैटिंग लाइनअप ही है।
हम्म।
उसमें अगर आप पहले कहते थे बटलर के रन नहीं आए, बटलर ने भी हंड्रेड बना दिया पिछले मुकाबले में। जायसवाल का फॉर्म आप कह सकते हो कि जायसवाल के रन नहीं आए हैं, चार मैचों में बहुत ही कम रन है, सिक्सटी सेवेंटी समथिंग रन है। Apart from that I think इनका तो बैटिंग बड़ी धांसू लग रही है मुझे तो अंकिता।
बिल्कुल बैटिंग लाइनअप जो है वो राजस्थान के धांसू तो नजर आ रही है मोनू, बट आपने देखा होगा पिछला मुकाबला जो केकेआर हारी है वो भी लगातार जीत कर ही आ रही थी, लग रहा था कि चौका लगाएगी वो अपनी जीत का, लेकिन वहां पर भी किसी का बल्ला नहीं चला।
हम्म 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 जी
तो कुछ भी, ये क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, अनप्रेडिक्टेबल इसे कहा जाता है गेम।
हम्म हम्म
और कल देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर गुजरात की टीम की, तो गुजरात की टीम भी कम करना चाहती है। देखिए एक बार टाइटल जीत चुकी है, दूसरी बार यहाँ तक फाइनल में पहुंची थी, तो टीम जो है वो कभी भी आंकना नहीं चाहिए कि टीम कमजोर है या फिर कुछ भी है, कोई भी बल्लेबाज चल सकता है उस दिन, किसका बल्ला चलेगा ये भी बड़ा सवाल है।
हम्म
लेकिन मोनू अब बात करेंगे यहाँ पर कि दोनों ही हम यहाँ पर बैठे हैं कि फैंटेसी टीम क्या बना सकते हैं और ऐसे कौन से प्लेयर्स आप चुन सकते हैं अपनी फैंटेसी इलेवन में कि जो कि आपके लिए एक आ, हमने आप आपकी टीम को जिता सकते हैं।
हम्म हम्म
तो सबसे पहले मोनू की फैंटेसी की टीम पर नजर डालेंगे। मोनू आप बताइए कि आपकी फैंटेसी टीम में किसे आप कप्तान बना रहे हो?
यार मेरी फैंटेसी टीम अभी आने वाली है आपके सामने, बड़ा खास सेगमेंट है दोस्तों, क्योंकि फैंटेसी टीम जब से हम बनाने लगे हैं आपका रिस्पॉन्स बड़ा अच्छा मिला। ये मेरी टीम है वैसे बाय the way कल के लिए भाई, इसमें जॉस बटलर भी होंगे, sanju samson भी होंगे, shubman gill भी हैं, यशस्वी जायसवाल भी देख रहे होंगे, साई सुदर्शन को भी मैंने पिक किया है, अश्विन भी है मेरी टीम में, और इसके अलावा यूजी chahal को भी मैंने रखा है, trent boult को भी रखा है, और ये मेरा कुछ कॉम्बिनेशन हो सकता है। लेकिन अच्छी बात क्या है कि मैंने नांद्रे बर्गर को यहाँ पर वाइस कैप्टन रखा है और कैप्टन भी आप देख सकते हो मेरे इस तरीके से जॉस बटलर और नांद्रे बर्गर, मैंने एक टीम से दोनों चुने हैं, लेकिन ये मेरी फैंटेसी टीम होने वाली है।
हम्म
अगर दोस्तों अगर आप बनाना चाहते हो तो कुछ इस प्रकार आप बना सकते हो, क्योंकि पिछले मैच में मैंने कहा था कि भाई अय्यर का बल्ला चल सकता है, तो श्रेयस अय्यर ने कल 34 बनाए हैं, हालांकि हाईएस्ट रन उन्हीं के हैं, तो I think आज भी मैंने बटलर और नांद्रे बर्गर को चुना है। ये कॉम्पोजिशन हो सकता है क्योंकि स्पिन को थोड़ा सा विकेट मदद करेगी, तो ऐसे में मैंने यूजी chahal, अश्विन को रखा है, और जब थोड़ा बहुत मूवमेंट मिलेगा तेज गेंदबाजों को, वहां पर trent boult भी है, नांद्रे बर्गर भी है और मिडिल ऑर्डर भी ठीक ठाक रखा है मैंने, साई सुदर्शन भी होंगे और ऊपर से आप देखोगे तो जायसवाल को भी रखा है मैंने और साथ ही साथ shubman gill को भी रखा है। तो ये मेरा playing 11 हो सकती है फैंटेसी के लिए अंकिता।
बिल्कुल, तो मोनू की फैंटेसी टीम देख ली। अब अंकिता की फैंटेसी टीम की बात की जाए तो मैंने यहाँ पर कैप्टन रियान पराग को चूज किया है। रियान पराग पिछले मैच में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए थे, लेकिन अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे हैं, तो आप कैप्टन जो है वो रियान पराग को बना सकते हैं। इसके अलावा वाइस कैप्टन की बात की जाए तो shubman gill, shubman gill को मैंने, जैसे मोनू ने कहा कि इनकी टीम में दोनों ही खिलाड़ी जो है वो राजस्थान की तरफ से थे, लेकिन मेरे, मैंने इन्हें चूज किया है यहाँ पर shubman gill को। इसके अलावा विकेट कीपर के तौर पर मैंने यहाँ पर sanju samson को पिक किया है। डेविड मिलर जो कि डेफिनेटली इस बार किलर की तरह फॉर्म करेंगे, आप डेविड मिलर को भी ले सकते हैं। हेटमायर जो कि लंबे लंबे छक्के लगाते हैं राजस्थान के लिए। इसके अलावा यशस्वी जायसवाल को भी मैंने पिक किया है। जैसे मोनू ने कहा कि अभी शायद जितने भी मैचेस हुए टोटल 60 रन उनके बल्ले से देखने को मिले, लेकिन इस बार जायसवाल जो है वो चमकेगा राजस्थान में। आर अश्विन जो पिच है वो थोड़ी सी स्पिन फ्रेंडली है, तो मैंने यहाँ पर अश्विन को पिक किया है। इसके अलावा उमर जई को भी मैंने वहां पर रखा है। युजवेंद्र chahal जो कि अभी फिलहाल ऑरेंज का, माफ कीजिएगा, पर्पल कैप होल्डर भी हैं। trent boult को भी मैंने लिया है, यहाँ पर मोहित शर्मा को लिया है। तो मैंने यहाँ पर ज्यादातर जो नाम है वो राजस्थान की तरफ से, क्योंकि राजस्थान की टीम जो है वो थोड़ी सी मजबूत नजर आती है। तो फैंटेसी टीम अगर बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कैप्टन के तौर पर अगर अंकिता की फैंटेसी टीम के साथ जाना चाहेंगे तो आप कैप्टन जो है डेफिनेटली रियान पराग को बनाइए। इसके अलावा वाइस कैप्टन की अगर बात की जाए तो आप shubman gill को वहां पर पिक कर सकते हैं। और मोनू ने बताया कि trent boult, आपने किसको पिक किया है? जॉस बटलर को।
बटलर को। लेकिन आपका रियान पराग बड़े अच्छे खिलाड़ी हैं, इस बार सबसे बड़ी खोज है राजस्थान की, वे एक सौ पचासी बना चुके हैं जिसमें दो हाफ सेंचुरी भी हैं और उन्होंने मैच विनिंग नॉक्स भी खेली हैं। रियान पराग अच्छा पिक है। वैसे अंकित आपको तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि रियान पराग वो खिलाड़ी जिनमें आग है।